नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूं आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। और आज की ये जो रीडिंग है कि कृष्णा का आपके लिए क्या संदेश है, तो देखते हैं क्या संदेश आया है। वो पार्वती माता आपकी रीडिंग में आपको ब्लेसिंग्स दे रही हैं। एंड उसके साथ nourish the sacred feminine energy का कार्ड आया है और फिर आया है योर सोल शाइन्स। तो आपके ऊपर पहली बात तो जो देवी माँ है उनकी बहुत कृपा है, है ना, क्योंकि दोनों कार्ड देवियों का आना और फेमिनाइन एनर्जी का आना, तो ये एक बहुत बड़ी कृपा है। और दूसरी बात ये कि वो कृपा आपके और पास ही आपके पास है, हवाओं में, एनर्जीज में, है ना। तो आप पहले तो अपना पूरा विश्वास रखिए अपनी ये जो माता रानी है इनके ऊपर, है ना। और जो माता रानी है, आप ये समझिए पहली बात तो यहाँ पे जो पार्वती माता हैं ये है ना, ये ऐसे नहीं है कि ये समझती नहीं है, है ना, कि सिर्फ इनको कोई भी ऐसे कहकर या कुछ भी, बल्कि आपको ये जानना होगा कि जो पार्वती माता हैं वो सबसे ज़्यादा समझदार देवी हैं। वो इसलिए क्योंकि देखिए जो पार्वती माता है वो रिप्रेजेंट करती हैं, खुद उन्होंने एक इंसान की लाइफ को जिया है, उन्होंने अपनी जर्नी को कंप्लीट किया है माता पार्वती ने, है ना। शिव को पाने के लिए देवी होने के बावजूद उन्होंने हर तपस्या करी, हर जप तप किया, सारा ज्ञान हासिल किया और हर परीक्षा को दिया, है ना। आप जानते होंगे कि पार्वती माता के साथ कितना गलत हुआ, कितने ही उनको डीमंस से लड़ना पड़ा, शैतानों से लड़ना पड़ा, बार-बार उनकी जो एक उनके सफ़र में कठिनाइयाँ निरंतर आती रहीं, है ना। तो जो पार्वती माता हैं वो बहुत ही ज़्यादा होशियार हैं और वो जितना अच्छे से आपको समझ सकती हैं उतना कोई नहीं समझ सकता, है ना। तो ये बात एकदम बेस्ट है। और वो आपके पीछे छुपी हुई बातें को जान सकती हैं जो शायद आपसे भी छुपी हो, है ना। कुछ बातें ऐसी होती है जो इंसान से भी छुपी होती है, जहाँ इंसान का भी मन और समझदारी नहीं पहुँच सकती, वहाँ वो सब भी पार्वती माता जानती हैं यहाँ पे, है ना। तो आपसे पार्वती माँ ये बोल रही हैं कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और आपको बिल्कुल भी इतना ज़्यादा स्ट्रेस अपने दिमाग पर डालने की ज़रूरत नहीं है, है ना। क्योंकि मैं यह देख सकती हूँ आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आप बहुत अकेले पड़ गए हैं और अकेले मतलब वहाँ अकेले पड़ गए हैं जहाँ आपको सबसे ज़्यादा प्यार मिलना चाहिए था, सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए थी, है ना। वहीं पे लोगों ने आपके और पास इतने खंजर घोंप दिए हैं और आपकी लाइफ को इतना डिफ़िकल्ट और थ्रेटनिंग बना दिया है ना।
लेकिन मेन बात यहाँ पे समझने की ये है कि ये सब चीज़ें आपको बाहर से दिखने में ऐसी लग रही होंगी कि बाहर से ये सब कुछ है, लेकिन आपको ये समझना है कि असली पावर आपके अंदर है। हो सकता है कि आपके और पास के लोग जो हैं वो आपको बहुत क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं और इवन आपकी जो काबिलियत है उस पर भी डाउट कर रहे हैं, उस पर भी सवाल उठा रहे हैं। मतलब कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपने शायद मेहनत से पाई है, उस पर भी सवाल कर रहे हैं कि नहीं तुम तो इसके काबिल नहीं हो, है ना। मतलब कि वही है कि आपके और पास इतना नेगेटिव बातें बोली जा रही हैं कि आपको भी कहीं ना कहीं ये असर कर रही हैं और आपको भी ऐसा यकीन होने लगा है कि शायद आप भी कुछ अच्छा ही डिज़र्व नहीं करते हो अपनी लाइफ में। पर पा, पार्वती माता कह रही हैं कि ये सब चीज़ें सिर्फ और सिर्फ पल भर की हैं और ये सब झूठ है और ये बहुत कच्ची बातें हैं और जो ये बंधन है बहुत कच्ची डोर से बंधा हुआ है, है ना। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि आप बंधन में बंध गए हो या फंस गए हो या अब आप यहाँ से कभी नहीं निकल सकते, तो पार्वती माता कह रही हैं ऐसा नहीं है। जो सबसे बड़ी शक्ति है वो आपके अंदर ही है। खुद से पूछो कि आप खुद क्या चाहते हो, क्योंकि जो आपके मैनिफेस्टेशन है ना, या जो आपका सपना है या जो आपकी डिज़ायर्स हैं, इच्छा है, जैसे मान लो किसी आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है या फिर कहीं अपना घर लेना है या जो भी आपका एक कहते हैं ना, हर किसी का एक प्यारा सा विजन होता है, अगर आप वो करना चाहते हो तो बस आपको एक कदम आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, एक स्टेप लेने की ज़रूरत है। और जो वो स्टेप ये है कि जो चीज़ आपको बंधन लग रही है ना, जो चीज़ आपको ऐसा लग रहा है कि इन्होंने हमारे अंदर खंजर घोंपे हैं या छुरे घोंपे हैं, वही खंजर और छुरे आपको फ्री कर सकते हैं। वही छुरे खंजर और जो इन लोगों ने धोखा दिया है आपको, वही आपकी असली ताकत बन सकती है, है ना। तो आपको ये समझने की ज़रूरत है। ये पार्वती माता आपको बोल रही है, एक हायर सेल्फ की एनर्जी आपकी रीडिंग में आई है, है ना। और अगर आप ये बात समझ लेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो जर्नी है वो स्पीड अप हो जाएगी। मतलब आप जो आपके सपने हैं आप उनको तुरंत पूरा कर पाएंगे, अपने अंदर एक स्ट्रॉन्ग एनर्जी फील कर पाएंगे माता दुर्गा की कि हाँ भाई अब तो मैं बिल्कुल ठान ली है, मैं करके ही दिखाऊंगा या दिखाऊंगी, है ना। तो इस टाइप का कुछ गाइडेंस आपको पार्वती माता दे रही हैं। हालांकि ये रीडिंग है कि कृष्णा का आपके लिए क्या संदेश, पर लेकिन यहाँ पर सीधा सीधा पार्वती माँ की आप पर बहुत कृपा आई हुई है, है ना। और उसके बाद आपको ये देखना है कि आपके और पास शायद कोई अगर बक्सा है या ऐसा बॉक्स है तो उसमें कुछ ना कुछ मैसेज है आपके लिए, एक बार उसको ज़रूर चेक कर लें। और दूसरी बात आपको ये देखना है, देखो बाहर से चीज़ें आपको कोई क्या उड़ा दे या क्या आप पर चिपका दे वो मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आपकी अंदरूनी अंदरूनी सच क्या है, आपकी सोल का सच क्या है, है ना। तो वो चीज़ आपको क्या है सबसे लॉन्ग टर्म में आगे लेकर जाएगी, क्योंकि जो पार्वती माँ है, जो परमात्मा है, डिवाइन है, वो इंसान की आत्मा को पढ़ता है, आत्मा से कनेक्ट करता है वो, है ना, ना कि बाहर की बोली हुई बातों से या बाहर के जो अगर आपके कोई ऐसे और पास दुश्मन टाइप के लोग हैं या आस्तीन के सांप टाइप के लोग हैं, परमात्मा उनको उन, उनकी बातें थोड़ी ना सुनते हैं। परमात्मा तो आपकी सोल सुनते हैं, आपकी आत्मा को सुनते हैं कि आपकी आत्मा ने कैसे कर्म किए, आपकी आत्मा अंदर से साफ थी या फिर आ, मलिन थी, है ना। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात, अगर आपको बहुत ज़्यादा चिंता सताई रहती है किसी एक बात की, एक इंसान की, पर्सन की, हमेशा आप उसके लिए चिंता करते रहते हैं, तो पार्वती माँ ये कह रही है कि इस बंदे की भी नॉलेज है पार्वती माँ को। आप जा, जानते हैं कि ये इंसान भी रिटर्न में आपसे बहुत प्यार करते हैं या आपकी चिंता करते हैं, आप भी इनकी चिंता कर रहे हैं, लेकिन शायद बाहर ऐसे सर्कमस्टेंसेस हैं कि आप चीज़ों को जो आप मतलब कुछ भी अच्छा करते हो ना, जो आपकी खूबसूरती है, जो आपका प्राइड है, जो आपकी मतलब खासियत है ना, उसी पर लोग अटैक कर रहे हैं। आप समझिए ये सब इसलिए हो रहा क्योंकि ये जेलेसी के कारण है, है ना। ये लोग बुरे आपकी और पास बुराई इसलिए है क्योंकि आप एक, आपकी जो आत्मा है वो बहुत चमकीली है, आपकी एक जो आत्मा है वो प्योर है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, ये लोग जो लोअर वाइब्रेशन के लोग होते हैं वो इनसिक्योर हो जाते हैं, है ना, घबरा जाते हैं आपकी इतनी इनोसेंस और अच्छाई देखकर। तो वो चीज़ आप पर अटैक करने की कोशिश करते हैं, हर उस चीज़ को तबाह करने की कोशिश करते हैं जो आपकी, आपके सद्गुणों को दिखाए, आपकी मेहनत को दिखाए। लेकिन आपको ये समझना है कि इनका अटैक आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि देखिए आप एक रियल एम्प्रेस वाली एनर्जी में हैं। देखो एम्प्रेस का कार्ड यहाँ पे सब फेमिनाइन एनर्जी का कार्ड ही आ रहे हैं। हो सकता है ये जो लोग रीडिंग देख रहे हैं बहुत सारी फीमेल्स देख रही हैं, लेकिन यहाँ पे आपको समझना होगा बियॉन्ड जेंडर आप जो भी हैं, पहली बात तो आप पर आपकी जो माँ हैं, जो पार्वती हैं, उनकी बहुत बड़ी कृपा है। और दूसरी बात, उन्होंने आपकी जर्नी देखी, आपकी मेहनत देखी है और आपकी जो पार्वती माँ है वो ये कह रही हैं कि अगर तुम यहाँ तक पहुँचे हो, तुम एम्प्रेस बने हो, तो अपनी वैल्यू समझो। यहाँ पर तुम्हें ऐसे किसी ने नहीं पहुँचाया, ये तुमने खुद अपनी मेहनत से आ, कमाया है, है ना। तो जब ये आपकी अच्छाई है तो आपको अपने आप में स्थिर रहना चाहिए, अपने आप को शांत रखो, अपने आप में कॉन्फिडेंस रखिए, अपने काम में कॉन्फिडेंस रखिए, अपने मैनिफेस्टेशन में कॉन्फिडेंस रखिए। और ये देखिए, लोग आपको इस तरह से प्रेजेंट कर रहे हैं कि आपके ऊपर एक डोंकी की शेल लगाकर, है ना, लेकिन आप रियल में ये एम्प्रेस हैं। तो अब देखो, ये दो चॉइसेस हैं, तो इन दो चॉइसेस में से आपका सच क्या है, आप क्या चूज़ करना चाहते हो, है ना। ये पार्वती माँ आपसे कह रही हैं और पार्वती माँ कह रही हैं कि वो तो पहले ही जानती हैं कि आपकी सोल कितनी प्योर है, है ना। तो आपको बस यही करने की ज़रूरत है, अपने आप को बचा कर रखें। और आपने देखो, कोई भी चीज़ यहाँ पे समझना होगा कि वेस्ट नहीं जाती है, है ना। पार्वती माता ये कह रही हैं कि अगर आपको पेन भी मिला है, धोखे मिले हैं, दुख मिले हैं, या कोई आपसे बिछड़ गया है, दूर चला गया है, तो आपको ये समझने की ज़रूरत है कि इसमें भी ये पेन वेस्ट नहीं जाएगा, ये भी कुछ ना कुछ आपको देकर जाएगा, ब्यूटी देकर जाएगा ना, कुछ ना कुछ खूबसूरत ही परिणाम निकलेगा इस चीज़ का, रिजल्ट निकलेगा। तो यही पार्वती माँ का आपके लिए संदेश है। तो पार्वती माँ बस यही यहाँ पर आपको कहना चाहती हैं कि देखो, अपने आप को पहचानो, अपने आप को पहचानो, तभी आप किसी भी बंधन से मुक्त हो पाएंगे, है ना। क्योंकि जब तक आप खुद को ही नहीं पहचानेंगे, अगर आप खुद के ही भ्रम में रहेंगे, तो आप कभी भी बंधन मुक्त नहीं हो पाएंगे, है ना। और पार्वती माँ कह रही हैं कि अगर आप एक कदम लेंगे तो फिर पार्वती माता तो है ही है सब कुछ संभालने के लिए। तो यही पार्वती माँ का संदेश है जो कि कृष्णा के थ्रू उन्होंने आप तक पहुँचाया है। एंड I hope कि आप पर हमेशा ऐसे ही कृष्णा की और पार्वती माता की कृपा बनी रहे। और अगर आपके और पास कोई भी ऐसे छल करने वाले लोग हैं या आपके अगेंस्ट कुछ उल्टा सीधा uh, सोच रहे हैं, बोल रहे हैं या भड़का रहे हैं लोगों को, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, because पार्वती माँ ने तो ये सब कुछ झेला है, ये सारी जर्नी उनसे रूबरू हैं वो, है ना।
तो बस उनको पता है किससे कैसे डील करना है, एक गुड सोल से कैसे डील करना है और एक पाप आत्मा से कैसे डील करना है, है ना। तो पार्वती मैया जानती हैं कि कौन सी आत्मा पुण्य आत्मा है, कौन सी आत्मा पाप आत्मा है। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। पार्वती माँ का नाम जाप करिए, कृष्णा का नाम जाप करिए, ग्रेटिट्यूड करते रहिए, धन्यवाद करते रहिए, सब ठीक हो जाएगा। बाकी अगर आप हमारे चैनल से पर्सनल टैरो रीडिंग और हवन लेना चाहते हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं और मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में।